इमेजिन करो, अगर kokushibo कभी डीमन बनता ही नहीं तो क्या होता? अगर ऐसा होता तो हमें कभी अपना अपर मून वन kokushibo कभी मिलता ही नहीं। और अगर मिचिकात्सु कभी kokushibo बनता ही नहीं तो आज डीमन स्लेयर का स्टोरी बहुत ज्यादा अलग होता। सो, आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं और सीरियसली गाइस ट्रस्ट मी ये बहुत ज्यादा अच्छा टॉपिक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। अपना kokushibo जब से डीमन बना है तब से वो अपर मून वन का पोजीशन को होल्ड करके रखा है। एक बात तुम खुद ही सोचो ना, जिसका भाई तो सन गॉड है वो खुद कितना ज्यादा पावरफुल होगा। अपना मिचिकात्सु सेंगोकू एरा से बिलोंग करता है और इस एरा को हम लोग डीमन स्लेयर का गोल्डन एरा भी मानते हैं। अब मेरे पास दो थ्योरीज है और दोनों ही काफी कमाल की है। अब मैं थ्योरी नंबर वन को स्टार्ट करता हूँ। अब इस थ्योरी में जब मिचिकात्सु अपने मुजान से मिलता है तो हम साफ देख सकते हैं कि मिचिकात्सु ने अपनी स्वॉर्ड निकाल रखी थी। इसका मतलब साफ है कि अपना मिचिकात्सु फाइट के लिए रेडी था, बट अपना मुजान अपने अपर मून टीम में एक ऐसा डीमन भी चाहता था जिसे ब्रीथिंग स्टाइल आती हो, इसलिए अपना मुजान मिचिकात्सु को डीमन बन जाने का ऑफर देता है। अब एक्चुअल स्टोरी में तो मिचिकात्सु मुजान के इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है, बट मेरी स्टोरी में मिचिकात्सु मुजान के इस ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करता। अब जबकि अपने मिचिकात्सु ने मुजान का ऑफर को एक्सेप्ट नहीं किया, इसलिए उन दोनों के बीच में तगड़ी फाइट स्टार्ट हो जाती है। बट उस वक्त अपने मिचिकात्सु के पास ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड की एबिलिटी नहीं होती, इसलिए अपना मिचिकात्सु की वहीं डेथ हो जाती है। अब जबकि मिचिकात्सु मर चुका है तो इसे हो सकता है कि योरिची को तगड़ा सदमा लगे, और इस बार जब अपना मुजान का सामना योरिची से होता है तो हो सकता है कि योरिची मुजान को हिलने तक का मौका ना दे और सन ब्रीथिंग के थर्टीन फॉर्म यूज करके मुजान का काम वही तमाम कर दे। डैम यार, सस्ता एमजे किसी काम का नहीं। अब अगर मुजान मर चुका है इसका मतलब है कि स्टोरी बहुत ज्यादा चेंज होने वाली है। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, अब मुजान मर चुका है तो लोअर मून और अपर मून का ग्रुप कभी बनेगा ही नहीं। अब बताओ कैसे? मुजान नहीं होगा तो डोमा कभी डीमन बनेगा ही नहीं, और अगर डोमा डीमन नहीं होगा तो ग्योतारो दाकी कभी डीमन नहीं बन पाएंगे। अब जिसका मतलब यह है कि एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट आर्क में अपना साउंड असर कभी जाएगा ही नहीं। और अब जबकि वो एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट आर्क जाएगा ही नहीं, इसका मतलब है कि हमें वो लेजेंडरी फाइट देखने को नहीं मिलेगा, हमें तांजिरो का ट्रू पावर भी देखने को नहीं मिलता और नेज़ुको का ट्रू फॉर्म भी देखने को नहीं मिलता, और तो और इनोसुके ज़ेनित्सु और दाकी वाली फाइट भी देखने को नहीं मिलती। और सबसे बड़ी चीज, टेंगन कभी रिटायर होता ही नहीं। अब जबकि मुजान नहीं है इसका मतलब है कि आकाजा कभी आएगा ही नहीं, और आकाजा कभी आएगा ही नहीं इसका मतलब है कि मुगन ट्रेन आर्क में रेंगोकू कभी मरेगा ही नहीं। अगर मिचिकात्सु मर जाता तो kokushibo कभी आता ही नहीं, और kokushibo कभी आता ही नहीं तो काइगाकू कभी डीमन बनता नहीं, और काइगाकू कभी डीमन बनता ही नहीं तो ज़ेनित्सु और काइगाकू की फाइट हमें इन्फिनिटी कैसल आर्क में कभी नहीं दिखती। और इन्फिनिटी कैसल आर्क तो छोड़ो यार, डीमन स्लेयर की स्टोरी आज बहुत ज्यादा डिफरेंट होती, बिकॉज तांजिरो की फैमिली आज भी जिंदा होती और नेज़ुको कभी मरती ही नहीं, आई मीन नेज़ुको कभी डीमन बनती ही नहीं, और डीमन स्लेयर की ये एंडिंग हो जाती है। अब आगे बढ़ते हैं थ्योरी नंबर टू के बारे में, जहां पर मिचिकात्सु मुजान से बच के भाग जाता है, उसके हाथों मारा नहीं जाता। तो जस्ट इमेजिन स्टोरी कितनी ज्यादा डिफरेंट होती। और अगर तुम अभी तक वीडियो में बने हुए हो इसका मतलब है कि तुम्हें वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है, पसंद है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अब तुम वीडियो आगे देख सकते हो। और अगर मिचिकात्सु मुजान से बच के भाग जाता तो हो सकता है कि आगे चलकर हमें मून ब्रीथिंग की भी बहुत ज्यादा ब्रांच ब्रीथिंग देखने को मिलती। और अगर ऐसा होता तो एक्चुअल स्टोरी में क्या होता, चलो बात करते हैं। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। अगर ऐसा होता तो अपना तांजिरो सन ब्रीथिंग यूजर होने के बावजूद एक साइड कैरेक्टर बनकर रह जाता। अब क्योंकि डीमन स्लेयर की दुनिया में मिचिकात्सु कभी मरा ही नहीं, वो जिंदा था, इसका मतलब है कि सन ब्रीथिंग और मून ब्रीथिंग कभी हाइड होता ही नहीं। अब कुछ लोग बोलेंगे कि सन ब्रीथिंग कैसे हाइड हो सकती है, योरिची तो बहुत पहले मारा गया था। सब बताऊंगा, सब बताऊंगा, चिल मारो। सेंगोकू एरा में योरिची वो अकेले इंसान नहीं थे जो सन ब्रीथिंग को परफॉर्म कर सकते थे।
अपने योरिची ने जैसे सन ब्रीथिंग को क्रिएट किया, डीमन स्लेयर ज्वाइन करने के बाद योरिची ये ब्रीथिंग स्टाइल दूसरों को भी सिखाने लगे। बट मिचिकात्सु की डीमन बन जाने के बाद मुजान और कोकुशिबो मिलकर सारे सन ब्रीथिंग यूजर को मार देते हैं ताकि आगे चलकर कोई भी सन ब्रीथिंग यूजर मुजान को मार ना सके। अब अपना तांजिरो एक साइड कैरेक्टर है और अपना मिचिकात्सु भी कभी डीमन बना ही नहीं। इसका मतलब है कि अपना सुगुनी ब्रदर्स का ही कोई डिसेंडेंट आगे चलकर इस सीरीज के मेन कैरेक्टर बनने वाले हैं। अब मिचिकात्सु ने अपना घर नहीं छोड़ा है, इसलिए उसकी फैमिली आज भी एक सामुराई बनने के लिए ट्रेनिंग कर रही होगी। और इसका मतलब है कि मोइचिरो के फादर आज एक हासिरा होते और मोइचिरो एक मून ब्रीथिंग यूजर होता और उसका भाई योइचिरो एक सन ब्रीथिंग यूजर होता और इन दोनों में से कोई एक इस एनिमे का मेन कैरेक्टर होता। और अपना तांजिरो हमें जेनेत्सु या इनोसुके जैसे साइड कैरेक्टर के रूप में देखने को मिलते हैं। अब जबकि मोइचिरो का भाई योइचिरो एक सन ब्रीथिंग यूजर है तो I think demon slayer Tanjiro को सन ब्रीथिंग नहीं देंगे, उसे कोई और ब्रीथिंग या फिर वाटर ब्रीथिंग देंगे अकॉर्डिंग टू मी। मैं सच बता रहा हूँ, मैं बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ ये वीडियो बनाते बनाते, बिकॉज तीन दिन का समय लग गया है मुझे। और भी बहुत सारे टॉपिक्स है जो मुझे कवर करने हैं, बट मेरे पास टाइम नहीं है यार, क्या करूँ। तुम मुझे comment बॉक्स में बताओ कि तुम्हें वीडियो कैसा लगा, और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और प्लीज कर दो यार, कर दो, क्या जाता है तुम्हें, तुम्हारा भाई इतना ज्यादा मेहनत कर रहा है तो या I think I deserve it. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।